Hello my dear students, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Pharmawins में। और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक नया टॉपिक जो कि है Adsorption at Solid Interface. ये जो टॉपिक है वो सरफेस एंड इंटरफेशियल फिनोमिना से रिलेटेड टॉपिक है। तो आज हम लोग इसको जो है वो स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही आसान तरीके से। तो अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल बटन दिखाई दे रहा है उसको दबाकर, और उसके बगल में एक छोटी सी घंटी का बटन है उसको दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लीजिए, ताकि ऐसे ही बेहतरीन एजुकेशनल वीडियोस आपको सबसे पहले मिलते रहें। तो चलिए हम लोग वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं एड्सॉर्बेट क्या होता है। सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि एड्सॉर्बेट होता क्या है। It is the substance which is adsorbed at the surface of another substance. जैसे एग्जाम्पल हैं इसके गैसेस, डाइज, वाटर वेपर्स। मतलब वो सबस्टेंस जो कि एड्सॉर्ब होता है किसी सबस्टेंस के सरफेस पर, सतह पर जो है। इसका एक एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ जिससे आप आसानी से समझ पाएंगे। जैसे जो चौक होती है, हम ब्लैक बोर्ड पर चौक से लिखते हैं, तो जो चौक के जो पार्टिकल होते हैं वो उस ब्लैक बोर्ड पे क्या हो जाता है, चिपक जाते हैं, अडहेयर हो जाते हैं या एड्सॉर्ब हो जाते हैं। इसी प्रोसेस को कहते हैं हम लोग Adsorption. अब यहाँ पर जो चौक के पार्टिकल हैं वो हैं एड्सॉर्बेट, क्योंकि ये जो है वो अडहेयर या एड्सॉर्ब हो रहे हैं दूसरे सब्सटेंस के सरफेस पर। अब बात करते हैं हम एड्सॉर्बेंट की, कि एड्सॉर्बेंट क्या होता है। It is the substance which adsorbs the other substance at its surface. तो ये वो सब्सटेंस होते हैं जो एड्सॉर्ब, क्या कहते हैं कि जिनके सरफेस पर कोई दूसरे सब्सटेंस एड्सॉर्ब होते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर एग्जांपल बताया कि ब्लैक बोर्ड और चौक का, तो ब्लैक बोर्ड के जो मॉलिक्यूल या जो सब्सटेंस हैं, ब्लैक बोर्ड जो है वो यहाँ पर एड्सॉर्बेंट की तरह काम कर रहा है, जिस पर चौक के जो मॉलिक्यूल हैं या सब्सटेंस हैं वो सरफेस पर उसके एड्सॉर्ब हो जाते हैं। यहाँ पर एग्जाम्पल हैं, जैसे यहाँ पर और भी मैंने एक कॉमन एग्जाम्पल आपको दिया। यहाँ पर अगर हम एड्सॉर्बेंट की मटेरियल्स की बात करें तो वो होते हैं activated charcoal, bone charcoal, alumina, silica gel, kaolin and fuller's earth. चलिए अब हम लोग बात करते हैं सॉलिड गैस इंटरफेस की। तो इसको जानने के लिए हमें सबसे पहले यहाँ पर जानना होगा कि Adsorption और एब्जॉर्प्शन में क्या डिफरेंस होता है। तो मैं बता देता हूँ आपको कि क्या डिफरेंस है। Adsorption is a process In which a substance takes another substance on its surface. तो Adsorption में जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि Adsorption जो प्रोसेस होता है उसमें कोई एक सब्सटेंस जो है वो दूसरे सब्सटेंस के सरफेस पर एड्जॉर्ब हो जाता है या अडहेयर हो जाता है, ठीक है, और वो सरफेस पे ही रहता है। एब्जॉर्प्शन में जबकि क्या होता है कि absorption is a process in which one substance penetrates into an another substance. एक सब्सटेंस दूसरे सब्सटेंस में पेनिट्रेट कर जाता है, उसकी अंदर की सतह तक जो है, सतह क्या कहें, अंदर तक जो है वो इंटरनल जो स्ट्रक्चर है वहाँ तक उसके अंदर तक पहुँच जाता है पेनिट्रेट या एब्जॉर्ब होके, ठीक है, उसकी बॉडी में। तो अब यहाँ पर दूसरा जो डिफरेंस है Adsorption में वो है the process is fast in the beginning and gradually becomes slower. शुरुआत में तो ये Adsorption जो है वो प्रोसेस फास्ट होता है लेकिन धीरे धीरे स्लो होता चला जाता है, जबकि एब्जॉर्प्शन में जो है वो यूनिफॉर्म रेट से होता है शुरू से लास्ट तक। अगला जो यहाँ पर डिफरेंस है वो है at the end molecules of the adsorbate are found only on the surface. इसके लास्ट इस प्रोसेस के एंड तक भी जो मॉलिक्यूल्स हैं वो सरफेस पे ही एड्सॉर्ब रहते हैं, जबकि एब्जॉर्प्शन में क्या होता है, लास्ट जब प्रोसेस ये लास्ट तक अगर हम देखें तो इसमें क्या होता है, जो मॉलिक्यूल्स जो हैं वो एब्जॉर्ब हो जाते हैं पेनिट्रेट करके into the body of the solid. अब यहाँ पर हम लोग बात करते हैं कि एब्जॉर्बेंट और एड्सॉर्बेट दोनों की हमने बात कर ली थी, मैं यहाँ पे थोड़ा सा और बता देता हूँ। The solid on the surface of which gas और a liquid molecule accumulate is called adsorbent. दूसरे तरीके से हम कह सकते हैं कि जिसके सरफेस पर कोई मॉलिक्यूल एड्सॉर्ब होते हैं वो कहलाता है एड्सॉर्बेंट, और वो सबस्टेंस जो कि किसी दूसरे मॉलिक्यूल या दूसरे सबस्टेंस के सरफेस पर खुद एड्सॉर्ब होता है वो कहलाता है एड्सॉर्बेट। ये बेसिक डिफरेंस है दोनों में। अब हम यहाँ पर और इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। Any solid is capable of adsorbing a certain amount of gas, the extent of adsorption at equilibrium depending on, कोई भी सॉलिड जो कैपेबल होता है किसी जो है सर्टेन अमाउंट ऑफ गैस जो एड्सॉर्ब करने के लिए, तो जो Adsorption की एक्सटेंट होती है इक्विलिब्रियम पर वो डिपेंड करती है इन चीज़ों पर। क्या क्या, एक तो टेम्परेचर, दूसरा प्रेशर ऑफ द गैस और तीसरा effective surface area of the solid. तो ये तीन चीज़ों पे ये डिपेंड करती है कि Adsorption कितना होगा इक्विलिब्रियम स्टेट में। The most notable adsorbents are, ये काफ़ी कॉमन और काफ़ी जो है अच्छे एड्सॉर्बेंट के एग्जाम्पल्स हैं, जैसे चारकोल है, सिलिका जेल है या फिर फाइनली डिवाइडेड पाउडर्स हैं। ये काफ़ी हाईली पोरस सॉलिड्स होते हैं।
The relationship at a given temperature between the equilibrium amount of gas adsorbed and the pressure of gas is known as adsorption isotherm. तो जो रिलेशनशिप होता है टेम्परेचर के बीच में और जो एड्सॉर्ब होना है जिस गैस को, या फिर यूँ कह लीजिए कि जो अमाउंट गैस का एड्सॉर्ब होता है और जो प्रेशर होता है गैस का, वो कहलाता है यहाँ पर adsorption isotherm. When adsorption takes place, the gas molecules are restricted to two-dimensional motion. Gas adsorption processes are therefore accompanied by a decrease in entropy. अब यहाँ पे ये क्वेश्चन बनती है, since adsorption also involve a decrease in free energy, then form the thermodynamic relationship delta G is equal to delta H minus T into delta S. It is evident that delta H जो Adsorption यहाँ पे हो रहा है मस्ट बी नेगेटिव। आगे हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ Adsorption. दो तरीके के Adsorption होते हैं, एक तो होता है फिजिकल और वॉन्डर वॉल्स Adsorption और दूसरा होता है केमिकल Adsorption, इसे हम केमिसॉर्प्शन भी कहते हैं। तो यहाँ पर देख लेते हैं दोनों में डिफरेंस कि क्या होता है दोनों में डिफरेंस फिजिकल Adsorption और केमिकल Adsorption में। सरफेस एरिया की अगर हम बात करें दोनों के केसेस में, तो the extent of the adsorption of gases on the surface is directly proportional to the surface area of solid, जबकि केमिकल Adsorption में क्या होता है, the extent यहाँ पर दोनों में ही सेम होता है, दोनों ही डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होते हैं, ठीक है। मतलब जो एक्सटेंट होती है Adsorption की गैसेस की सरफेस पर वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है सॉलिड के सरफेस एरिया के। दूसरा जो डिफरेंस है यहाँ पर nature of the gas, since the forces that bind the molecules are van der Waals forces, as easily liquefiable gases like SO2 and NH3 are readily adsorbed, whereas in case of chemical adsorption, chemical adsorption is highly specific and is formed if only the adsorbed molecules are capable of forming a chemical bond with the surface. तो ये बेसिक डिफरेंसेस हैं यहाँ पर फिजिकल Adsorption में और केमिकल Adsorption में। प्रेशर की हम बात करें तो प्रेशर जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है एक्सटेंट ऑफ Adsorption के, जब इसमें फिजिकल Adsorption में, जबकि केमिकल Adsorption में क्या होता है, प्रेशर जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है extent of adsorption only until the surface gets saturated, जब तक सरफेस सैचुरेट ना हो जाए तब तक। उसके बाद क्या होता है, प्रेशर का कोई फर्दर इफेक्ट नहीं पड़ता है Adsorption को बढ़ाने में।
Heat of adsorption, since the van der Waals forces are weak, the heat of adsorption is low. Physical adsorption में van der Waals force weak होते हैं, इसलिए Adsorption जो हीट होती है Adsorption की वो भी लो होती है, जबकि केमिकल Adsorption में स्ट्रॉन्ग होता है केमिकल बॉन्ड और जो Adsorption हीट होती है वो ज़्यादा होती है। Reversible nature, at high pressure adsorption take place whereas decrease in pressure causes desorption. High pressure पे Adsorption होता है फिजिकल Adsorption में, और प्रेशर अगर कम हो तो डिसॉर्प्शन होने लगता है। जबकि यहाँ पर क्या होता है, जो हीट ऑफ Adsorption है वो ज़्यादा होता है केमिकल Adsorption में। जो डिक्रीज़ होता है प्रेशर में, अगर डिक्रीज़ होता है प्रेशर में तो यहाँ पर क्या है, आ, कोई डिसॉर्प्शन कॉज नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पे स्ट्रांगली बाउंड होते हैं मॉलिक्यूल्स सरफेस के साथ में। अब बात करते हैं हम लोग measurement of gas adsorption. Gas adsorption को हम कैसे मेज़र कर सकते हैं, इसके दो तरीके हैं। The extent of adsorption can then be determined either volumetrically और ग्रेविमेट्रिकली। ठीक है, तो यहाँ जो प्रोसेस, प्रोसेस होता है वो होता है the adsorption of gas और वेपर कैन बी मेजर्ड। जो गैस या वेपर का Adsorption है उसे हम मेज़र कर सकते हैं by admitting a known amount of adsorbate. हमें जो अमाउंट, हम एक नोन अमाउंट को एड्सॉर्बेट को जो है वो एडमिट या इंट्रोड्यूस कराते हैं एक एवैक्यूएटेड और लीक फ्री स्पेस में, जिसमें आउट गैस्ड जो है वो एड्सॉर्बेंट हो। तो अब ये वॉल्यूमेट्रिक मेथड जो है वो देख लेते हैं। This method is mainly used for the purpose of determining specific surface areas of solid from gas adsorption measurement. तो ये जो है इस पर्पस के लिए इस्तेमाल किया जाता है। The gas is contained in a gas burette and its pressure is measured with a manometer. Gas जो है वो भरी होती है गैस ब्यूरेट में और प्रेशर जो है वो हम मेजर कर लेते हैं मैनोमीटर की मदद से। All of the volumes in the apparatus are calibrated so that when the gas is admitted to the adsorbent sample, the amount adsorbed can be calculated from the equilibrium pressure reading. तो यार जैसे हम लोग यहाँ पर गैस जो है वो इंट्रोड्यूस कराते हैं उस अपरेटस में, तो जो सॉलिड है, जो, जो एड्सॉर्ब, जो एड, हम कह सकते हैं जिसको कि जो हमारा एड्सॉर्बेंट सैंपल है वो क्या होता है, यहाँ पे एड्सॉर्ब कर लेता है उस गैस को। ठीक है, तो उसी को हम कैलकुलेट कर लेते हैं प्रेशर रीडिंग से। The adsorption isotherm is obtained from a series of measurement at different pressures. दूसरा जो मेथड है वो है gravimetric method. It can be used for studying both gas and vapour adsorption.
ये दोनों के लिए इस्तेमाल होता है गैस और वेपर के Adsorption को स्टडी करने के लिए। प्यूरिफाइड गैस और vapour is introduced into an evacuated apparatus in which the sorbent sample is contained in a weighing pan. यहाँ पर क्या होता है, जो सॉर्बेंट सैंपल है वो रहता है एक वेइंग पैन में। अब हम क्या है, जैसे ही गैस या वेपर जो है वो इंट्रोड्यूस कराते हैं और Adsorption प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है, तो उस सॉलिड पे, सॉलिड मटेरियल पे, हम अगर सॉलिड की बात कर रहे हैं तो, तो उस पे, उसके सरफेस पे Adsorption जैसे ही होता जाएगा वैसे वैसे क्या है कि वेट में चेंज आएगा। तो वेट में जो इंक्रीज होगा वो हम यहाँ से कैलकुलेट कर लेंगे। तो यही जो है वो मेज़र कर लेंगे और ये जो डायरेक्ट, तो यहाँ से हमें पता चल जाएगा कि Adsorption कितना हो रहा है। अब हम बात करते हैं Adsorption आइसोथर्म की। तो adsorption process is usually studied through graphs known as adsorption isotherm. Adsorption process को हम स्टडी कर सकते हैं Adsorption आइसोथर्म ग्राफ्स के through. The amount of adsorbate on the adsorbent as a function of its pressure और concentration at constant T. तो इस तरीके से हम बता सकते हैं इसको, प्रोसेस को, adsorbate plus adsorbent is equal to adsorption. तो यहाँ पे ये प्रोसेस रिवर्सिबल होता है, Adsorption भी हो सकता है और डिसॉर्प्शन भी हो सकता है। तो in the given adsorption isotherm after saturation pressure adsorption does not increase. एक पर्टिकुलर जो है वो प्रेशर के बाद Adsorption फर्दर जो है वो नहीं बढ़ता है। तो ये यहाँ पर ये ग्राफ है इसका। Vacancies on the surface of the adsorbent are limited. At P S a stage is reached when all sites are occupied. एक पर्टिकुलर स्टेज के बाद जब सैचुरेट हो जाता है सरफेस, एड्सॉर्ब मतलब उस, उससे ज़्यादा एड्सॉर्ब नहीं कर सकता है, तो जब ऑक्यूपाइड होता है तो फर्दर इंक्रीज प्रेशर, उससे ज़्यादा प्रेशर अगर हम बढ़ाते हैं तो Adsorption के बढ़ने में या इंक्रीज होने में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। ये साइड में आप ग्राफ देख सकते हैं, यहाँ पे यही चीज़ इंडिकेट की गई है। Graph between the amount of adsorbate adsorb on the surface of adsorbent and pressure at constant temperature. अब हम लोग बात करते हैं टाइप्स ऑफ Adsorption आइसोथर्म्स की। तो चार तरीके की Adsorption आइसोथर्म्स होती हैं, ठीक है। एक तो है फ्रॉन्डलिच आइसोथर्म, एक है लैंगमुइर आइसोथर्म, टेमकिन आइसोथर्म और ब्रूनर, एमिट एंड टेलर, इसे हम बीईटी आइसोथर्म के भी नाम से जानते हैं। अब बात करते हैं सॉलिड लिक्विड इंटरफेस की। इसमें हम लोग डिस्कस करेंगे Adsorption फ्रॉम सॉल्यूशंस, इसके बारे में। The theoretical treatment of adsorption from solution however in general more complicated than that of gas adsorption. तो यहाँ पर, अ, जो है वो हम देखने जा रहे हैं, यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, वो हैं the adsorption from solution on the solid surface.
Since adsorption from solution always involves competitive competition between solute and solvent और between the components of a liquid mixture. तो यहाँ पे सॉल्यूट जो होता है वो सॉलिड मटेरियल होता है और सॉल्वेंट जो होता है वो लिक्विड होता है। कोई भी सॉल्यूट हम किसी लिक्विड में जो है वो उसे हम ऐड करते हैं, अगर वो उसमें सॉल्यूबलाइज हो जाता है, मतलब उसमें घुल जाता है, तो उसे हम सॉल्यूशन कहते हैं। नहीं घुलता है तो वहाँ पर एक तरीके से सस्पेंशन के फॉर्म में वो रहता है, अगर सॉल्यूट इनसॉल्युबल है उस लिक्विड में तो। For the adsorption site consider an example, a binary liquid mixture in contact with a solid. तो zero adsorption refers to uniform mixture composition right up to the solid surface. If the proportion of one of the components at the surface is greater than its proportion in bulk, अगर किसी एक कंपोनेंट का कोई प्रोपोर्शन या कोई, अ, अमाउंट जो है वो किसी सरफेस पर ज़्यादा है उसके बल्क से, बल्क के कंपैरेटिवली, बल्क के कंपैरिजन, बल्क मतलब होता है जैसे बीचों बीच लिक्विड के, ठीक है, या अंदर की तरफ लिक्विड में, उसे बल्क कहते हैं। और जो सरफेस जो होता है वो सतह होती है। तो अगर सतह पर जो है प्रोपोर्शन ज़्यादा है किसी कंपोनेंट का, तो वो जो है वो कंपोनेंट कहलाएगा पॉजिटिवली एड्सॉर्ब्ड, और जो दूसरे कंपोनेंट हैं या दूसरा कंपोनेंट है वो कहलाएगा नेगेटिवली एड्सॉर्ब्ड। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये टॉपिक आपको समझ आया होगा। इसी बात पे इस वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर पाया है तो अभी वीडियो के नीचे लाल बटन सब्सक्राइब का दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन भी ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि आपको आगे हमारे आने वाले वीडियो सबसे पहले मिलते रहें। तो मिलता हूँ आपसे एक और अगले एक बेहतरीन एजुकेशनल वीडियो के साथ में। तब तक ख्याल रखें अपना और अपनी फैमिली का। Thank you so much for watching this video.